arvind kejriwal को हो गई जेल...अब दिल्ली के मुख्यमंत्री सीट पर क्या होगा खेल? अब कौन संभालेगा दिल्ली का मुख्यमंत्री पद? किसको मिलेगा दिल्ली के मुख्यमंत्री का कद? हम आपको बताएंगे मुख्यमंत्री पद की क्या है पूरी हद, आखिरकार इसको लेकर क्या है संविधान अनुकूल प्रावधान। हमारे साथ समझिए अब कैसे बचेगा दिल्ली के मुख्यमंत्री पद का मान। अभी हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को सलाखों के पीछे भेज दिया गया। यहीं से प्रश्न उठा कि आखिरकार अब दिल्ली की कमान किसके हाथों में सौंपी जाएगी, इसके लिए संविधान में सही प्रावधान क्या है। जिन मुख्यमंत्री के भरोसे पूरे राज्य की राज्य व्यवस्था चलती है, अगर उस मुख्यमंत्री को जेल हो जाती है तो आखिरकार उस राज्य की शासन व्यवस्था किसके जिम्मे में जाएगी। आज हम आपको इन्हीं सब प्रश्नों के एक एक करके क्रमवार उत्तर देंगे, लेकिन उससे पहले ये समझिए कि अभी हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल को जेल में क्यों डाला गया, तो इसके पीछे arvind kejriwal के सर पर क्या आरोप है, इसको लेकर जानकारी मिली है कि arvind kejriwal ने शराब मामले में घोटाला किया है। आज हम आपको ये पूरी खबर बताने जा रहे हैं। इस दौरान आपको हम ये भी बताएंगे कि आखिरकार अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जेल में है तो दिल्ली के शासन पर कौन बैठेगा। अगर ये सीट खाली रही तो इससे राज्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इसमें आप ये भी जान लीजिए कि दिल्ली के लिए मुख्यमंत्री पद कितना महत्वपूर्ण है। ऐसा इसलिए क्योंकि दिल्ली केंद्र शासित इलाका है और यहाँ पर देश के कई बड़े दिग्गज नेता और उद्योगपति रहते हैं। ऐसे में यहाँ पर विकास व्यवस्था का बड़ा जिम्मा दिल्ली के मुख्यमंत्री के सर पर होता है। अब जब मुख्यमंत्री जेल में है तो ये जिम्मा किसके सर पर होगा? दरअसल जब से मुख्यमंत्री केजरीवाल जेल में गए हैं तब से दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाने की कवायद तेज हो गई है। इसको लेकर मीडिया से बातचीत करते हुए न्यायिक सदस्य न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल कहते हैं कि किसी सरकारी अधिकारी के जेल जाने की स्थिति में उसे निलंबित करने का कानून है, लेकिन राजनेताओं पर कानूनी तौर पर ऐसी कोई रोक नहीं है। फिर भी चूंकि दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है, ऐसे में अगर मुख्यमंत्री इस्तीफा नहीं देते हैं तो राष्ट्रपति दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। तो वहीं इसी तरह इस मामले को लेकर राज्यसभा के पूर्व महासचिव योगेंद्र नारायण का कहना है कि केजरीवाल को ईडी ने गिरफ्तार किया है, ऐसे में यदि उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजा जाता है तो ये सीधे तौर पर अदालत पर निर्भर होगा कि वो उन्हें मुख्यमंत्री पद के दायित्व का निर्वहन करने देगी या नहीं। इसे लेकर संवैधानिक नियम कायदे जैसी कोई बात नहीं है। हालांकि पूर्व में ऐसा कोई मामला ध्यान में नहीं आता जबकि किसी प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री ने जेल में रहकर सरकार चलाई हो। इसी के साथ में इस मामले को लेकर पूर्व मुख्य सचिव उमेश सहगल ने अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि जेल में रहते हुए केजरीवाल पर भी वही जेल नियमावली लागू होगी जो अन्य कैदियों के लिए है। इसके अनुसार जेल से वो केवल पत्र लिख सकते हैं, वो भी नियमित नहीं बल्कि समय समय पर। उन्हें वहां पर सरकारी फाइलें मंगवाने का कोई आदेश जारी करने की छूट कतई नहीं दी जा सकती। जेल में कैबिनेट बैठक करने की बात तो सीधे तौर पर कल्पना की तरह ही है। इसी तरह जेल में रहते हुए किसी भी व्यक्ति को किसी से मिलने की अनुमति भी जेल नियमावली के अनुरूप ही दी जा सकती है। फिलहाल इस समय ये केजरीवाल वाली खबर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। कोई इसे वर्तमान सरकार की तानाशाही बोल रहा है तो कोई इसे केजरीवाल का भ्रष्टाचार। आप इस मामले को लेकर क्या कहना चाहते हैं, इसको लेकर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.